दोस्तों, घर की दीवारों की चिनाई करते समय अक्सर मिस्त्री जो है बहुत बड़ी मिस्टेक करते हैं, जो कि हमारे घर की जो है मजबूती के लिए बिल्कुल भी ठीक नहीं होती, ठीक है। तो आज की वीडियो में दोस्तों मैं पांच ऐसी मिस्टेक के बारे में बात करूंगा कि जब भी आप जो है अपने घर में Brickwork कराएं, चिनाई वर्क कराएं, तो दोस्तों आपको सिर्फ ये पाँच पॉइंट चेक करनी है। और अगर आपने जो है ये पाँच पॉइंट भी अगर जो है चेक कर ली दोस्तों, तो आप अपने मकान की जो लाइफ है उसको दो गुना कर लोगे, ठीक है। तो दोस्तों बात घर की है तो हमें जो है कुछ टाइम जो है अगर आपने जो है काम ठेके पे भी दिया है, ठीक है, मेजरमेंट के हिसाब से भी काम दिया है, तो भी आपका फ़र्ज़ बनता है दोस्तों कि आपको समय समय पर जो है साइट पे आपके मकान पे जाके आपने कॉन्ट्रैक्टर किस तरीके से काम कर रहा है, काम को काम के तरीके से कर रहा है नहीं कर रहा है, ठीक है, कहाँ पे कोई गलती हो रही है। तो दोस्तों जब आप उसको साइट पे जाके देखोगे ही नहीं, ठीक है, तो दोस्तों क्या है कि वो तो क्या है कि लपाई पुताई होने के बाद तो मकान तो लगेगा कि भी हाँ मकान भी ओके है, बट दोस्तों उसके अंदर प्रॉपर मसाला लगाया है नहीं लगाया है, तो कुछ टाइम के बाद दोस्तों साल छः महीने के बाद ही दीवारों में जो है आपने देखा होगा कि क्रैक्स आनी शुरू हो जाती है और भी बहुत तरह की तमाम जो दिक्कतें आती है। आप उसको फिर मेंटेनेंस पे क्रैक भरवाओगे, हर साल आपको रिपेयर कराओगे। दोस्तों आज की जो वीडियो है बहुत बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली है और अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब, बेल आइकन प्रेस जरूर कीजिए ताकि जब भी मैं नई वीडियो अपलोड करूं आपको उसका नोटिफिकेशन मिल सके। देखिए दोस्तों, सबसे पहली चीज़ जो आपको चेक करनी है जब भी आप मकान बनाएं, जब भी आपके घर में जो है चिनाई वर्क हो, ठीक है, चाहे आपकी साढ़े चार इंची दीवार हो या फिर आपकी नौ इंची दीवार हो, तो जो भी ईंट आप जो है आप लेके आओगे, आप परचेज करोगे, तो मिस्त्री को आपने जो है पहले दिन ही एक चीज़ बिल्कुल टाइटली बोल देना है कि जो भी ईंट वो चिनाई वर्क में लगाएगा, ठीक है, मिस्त्री के साथ साथ जो लेबर उसको ईंटें प्रोवाइड करती है, मसाला प्रोवाइड करती है। दोस्तों मिस्त्री और लेबर आपने जो है दोनों को बिल्कुल टाइटली बोल देना है कि जितनी भी ईंटें वो लगाए, ठीक है, वो प्रॉपर जो है क्योर्ड हो, उनकी जो है जो है चिनाई में लगाने से पहले, ठीक है, वो अच्छे तरीके से जो है बिल्कुल पानी में उनकी तराई हो, ठीक है। कभी भी जो है दीवार में दोस्तों क्या है सूखी ईंट ना लगाएं, ठीक है। दोस्तों अगर आप जो है दीवार में सूखी ईंट लगा देते, और अक्सर ये होता भी दोस्तों कि अगर आप जो मेजरमेंट के हिसाब से काम देते हो या लेबर रेट पे या विद मेटल, तो दोस्तों जो अक्सर मैंने देखा है जो कॉन्ट्रैक्टर होते हैं क्यूरिंग पे तराई पे उनका बिल्कुल भी ध्यान नहीं होता है, सिर्फ ये होता है कि पेलने वाला काम होता है, ठीक है, बस ईंटें लगा के दीवार बना दो पूरी, मकान बन जाए बस, ठीक है। ये नहीं पता होता दोस्तों कि जितनी इम्पोर्टेंस आपकी मसाले की आपकी दीवार में है, ठीक है, मतलब सीमेंट की मसाले में है, उतनी ही इम्पोर्टेंस दोस्तों आपकी पानी की भी है, क्योंकि दोस्तों आपकी पानी से ही आपकी दीवार की जो है मजबूती बढ़ती है, ठीक है, ये चीज़ वो भूल जाते हैं। तो दोस्तों वो जो है भले ही भूल जाएं, पर आपको ये चीज़ जो है नहीं भूलनी है, क्योंकि दोस्तों मकान जो है आपका बन रहा है, उनका नहीं बन रहा है। नुकसान जो होगा, दिक्कत जो भविष्य में आएगी वो आपको आएगी, उनको नहीं आएगी। वो तो एक बार जो है बना के आपको हैंड ओवर करके चले जाएंगे, पैसे लेके चले जाएंगे, आपको पूरी ज़िंदगी की जो है दिक्कत आ जाएगी। ठीक है, ये मैं लिख के दे रहा हूँ दोस्तों कि आपने क्यूरिंग पे आपने बहुत ध्यान देना है। और एक चीज़ और मैं आपको बता दूँ दोस्तों कि मान लीजिए मिस्त्री ने जितनी भी चिनाई की है आपकी दीवार में तीन फीट, चार फीट, पाँच फीट जितनी भी चिनाई की है, तो आप मिस्त्री को टाइटली उसको बोल देना कि अगले दिन जब भी वो चिनाई वो स्टार्ट करेगा तो पहले दिन पहले दिन जितनी भी उसने चिनाई की है, ठीक है, उसकी जब तक वो अच्छी तरीके से जो है लेबर उसकी तराई ना कर दे तो उसको अगली ईंट आपने लगाने नहीं देना है। क्योंकि दोस्तों होगा क्या कि मान लीजिए मिस्त्री ने जो है बगैर तराई के ही जो है अगले दिन जो है चिनाई शुरू कर दी, तो दोस्तों क्या है कि उस दिन फिर भी क्या है कि उस दीवार पे जो है तराई पूरे दिन हो ही नहीं पाएगी। क्योंकि दोस्तों जो आपकी जो उस दिन की जो आपकी चिनाई होगी, अगर आपने उस दिन जो है तराई के ऊपर जो है पानी डाल दिया, चिनाई के ऊपर पानी डाल दिया, तो दोस्तों आपकी जो चिनाई है वो भी ख़राब हो जाएगी। तो दोस्तों आपने मिस्त्री को यही बोलना है कि भाई अगले दिन काम जब भी शुरू करना जब जो है दीवार की तराई हो जाए। ठीक है, इस चीज़ को आप लोग पल्लू गांठ बांध लेना, ये इतनी इंपॉर्टेंट दोस्तों कि अक्सर जो हमारे घरों में दीवार में क्रैक आती है, प्लास्टर झड़ता है, क्योंकि दोस्तों आपका प्लास्टर क्या, जब आपकी दीवार में जो है आप जो आप मतलब एक चीज़ आप समझ लो दोस्तों कि हमारी जो दीवार होती है, दीवार के ऊपर हमारा प्लास्टर होता है, प्लास्टर के ऊपर हमारी पुट्टी होती है, पुट्टी के ऊपर ऊपर हमारा पेंट होता है। हमारी जो दिक्कत होती है दोस्तों वो अंदर ही होती है, अंदर से हमारी जो जो शुरू हो, शुरू होती है ना दिक्कत, तो वो फिर वो प्लास्टर में भी आती है, प्लास्टर से हमारी पुट्टी में आती है, पुट्टी से हमारे पेंट में, तो वो धीरे धीरे धीरे, तो अगर आपने जो है अंदर ही प्रॉपर तरीके से काम करा दिया तो यकीन मानिए दोस्तों कि आपके जो दीवारों में जो दिक्कत आती है ना, प्लास्टर झड़ना, क्रैक आना, ये वो तमाम तरह की, तो वो दिक्कत से आप बच जाओगे। क्योंकि दोस्तों ये जो सारी चीज़ें होती है ना, ये आपस में क्या है इंटरकनेक्ट होती हैं, एक दूसरी चीज़ से जो है लिंक होती है कि अगर आपकी जो चिनाई है वो प्रॉपर तरीके से ठीक है हुई है तो दोस्तों उसके ऊपर होने वाला प्लास्टर उसकी भी लाइफ ज़्यादा होगी। अगर आपका जो प्लास्टर भी प्रॉपर तरीके से हुआ है तो उसके ऊपर होने वाली पुट्टी उसकी भी लाइफ अच्छी होगी। अगर आपकी जो पुट्टी भी पूरी तरीके से हुई तो उसके ऊपर होने वाला जो पेंट है वो भी जो है उसकी भी लाइफ ज़्यादा होगी। तो सारी चीज़ें इंटरकनेक्ट है, आपने हर चीज़ को जो है बारीकी से, क्योंकि दोस्तों मकान जो है एक बार बनता है, बार बार नहीं बनता। एक बार बनाने में ही दोस्तों हमारी जो मतलब कई सालों की मेहनत जो होती है, इतनी पूंजी जो होती है, ठीक है, हम सोचते हैं कि एक बार बन जाए तो वो जो मकान है वो हमारे बच्चों के भी काम आए। तो आप कुछ टाइम निकाल के जो है इन चीज़ों को आपने चेक करना है। अगर मैं दोस्तों सेकंड पॉइंट की बात करूँ तो दोस्तों जो मसाला हम यूज करते हैं चिनाई में, चाहे आपकी दीवार साढ़े चार इंची की है, चाहे आपकी दीवार जो है नौ इंची की है, तो उसमें जो मसाला हम यूज़ करते हैं, मान लीजिए जो नौ इंची दीवार होती है दोस्तों, उसमें हम जो मसाला यूज़ करते हैं एक पाँच का एक छः का। एक तसला आपका मान लीजिए सीमेंट है तो आपका पाँच तसले आपकी जो है सैंड होती है, या फिर छः तसले जो हमारी सैंड होती है, ठीक है। एक पाँच का एक छः का हम जो है मसाला यूज़ करते हैं। और उसमें सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ आपको मसाले में जो है ध्यान रखनी दोस्तों वो ये है कि जब भी आप मसाला बनवाएं, लेबर को आपने टाइटली बोल देना कि जब एक तो प्रॉपर जो है मसाले को मिलाए, ठीक है, कस्सी से उसकी दो काट तीन काट उसकी अच्छी तरीके से मिलाए। क्योंकि दोस्तों अक्सर जो है ये चीज़ देखने को मिलती है, जो लेबर होती है जो मसाला बनाती है तो वो प्रॉपर तरीके से जो है आपको सीमेंट को और सैंड को जो है अच्छी तरीके से नहीं मिलाती है, उसकी काट जो है कस्सी से अच्छी तरीके से नहीं जो है लगाती है। और आपका जो मसाला जो होता है दोस्तों, कहीं पे सीमेंट ज़्यादा होती है, ठीक है, कहीं पे सीमेंट ही सीमेंट होती है और कहीं पे सैंड ही सैंड होती सैंड ही सैंड होती है, ठीक है। तो दोस्तों अगर इस तरीके का भी आपका जो मसाला है तो आप सोचिए दोस्तों आपकी दीवार की मजबूती क्या होगी, ठीक है। तो ये चीज़ आपने ध्यान रखना है कि जब भी आप मसाला बनाएं तो दोस्तों उसकी जो है मिलावट जो है सीमेंट सैंड की प्रॉपर तरीके से हो। और दोस्तों अगर जो मैं थर्ड पॉइंट की बात करूं कि जब भी आप जो है साढ़े चार इंची जो आपकी पार्टीशन वाल होती है दोस्तों उसकी चिनाई करवाएं, ठीक है, तो उसकी जो चिनाई दोस्तों आपने जो है एक दिन में जो है तीन फीट से चार फीट से ज़्यादा नहीं करवानी है, ठीक है। क्योंकि अक्सर देखने को मिलता है कि जो मिस्त्री या फिर जो कॉन्ट्रैक्टर होते हैं दोस्तों कि एक एक दिन में जो है पूरी पूरी दीवार जो है आपकी आठ आठ नौ नौ फीट की जो उसकी हाइट तक बना देते हैं, जो कि साढ़े चार इंची दीवार के लिए बिल्कुल भी सेफ नहीं है। क्योंकि उसमें दोस्तों क्या होता है कि उसमें जो है क्रैक्स आने के चांसेस होते हैं, ठीक है। तो मिस्त्री तो जो है बना देगा, कॉन्ट्रैक्टर जो है बनवा देगा, बट उसमें जो है आपको फ्यूचर में दिक्कत आ सकती है, ठीक है। तो आप कोशिश करो दोस्तों कि उसको जो है चार फीट से ज़्यादा एक दिन में ना बनाओ और उसको जो है नेक्स्ट दिन उसके ऊपर क्यूरिंग के बाद उसके बाद ही फिर चार फीट बनाओ, ठीक है। तो इस चीज़ का भी जो है आपने जो है साढ़े चार इंची दीवार में आपने ध्यान रखना है। और अगर दोस्तों मैं जो है पॉइंट नंबर फोर की बात करूँ तो जो आपका मसाला होता है दोस्तों उसकी जो मोटाई होती है आपकी 10 एम एम से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। क्योंकि अक्सर देखने को मिलता है कि जो मिस्त्री होते हैं वो जो है आपका एक एक इंची तक मसाले की जो है मोटाई रख देते हैं। हमारी एक दीवार मतलब कि एक जो आपकी लेयर होती है ब्रिक की और दूसरी लेयर के बीच में जो आपका मसाला डालता है, ठीक है, उसका जो है उसकी जो मोटाई दोस्तों एक एक इंची तक रख देता है, डेढ़ डेढ़ इंची तक रख देता है, जो कि बहुत बड़ी मिस्टेक होती है। वहाँ पर जो है क्रैक डेवलप होने के जो है प्रो पूरे के पूरे चांस होते हैं, ठीक है। तो दोस्तों उसकी जो मोटाई होती है दोस्तों वो 10 एम एम से ज़्यादा नहीं रखनी है, ठीक है, आधा इंची से ज़्यादा तो होनी नहीं चाहिए, ठीक है, ये चीज़ आपने ध्यान रखना है। और अगर मैं पॉइंट नंबर फाइव की बात करूँ दोस्तों कि जब भी आप Brickwork हो, आपका चिनाई वर्क हो, चाहे आपकी साढ़े चार इंची दीवार हो या फिर आपकी जो है नौ इंची दीवार हो, तो दोस्तों जो है आपने रैंडमली जाके आपने मिस्त्री को बोलना है कि मेरे को जो है दीवार का साउल चेक करा दो। साउल क्या होता है दोस्तों कि इस दीवार की जो है दीवार पूरी पूरी तरीके से सीधी है या नहीं है। क्योंकि दोस्तों कि आपने एक चीज़ ध्यान रखना है कि मान लीजिए आपकी जो दीवार है दोस्तों अगर वो पूरी तरीके से सीधी होगी तो दोस्तों उसकी जो है लाइफ भी जो है वो ज़्यादा होगी। क्योंकि दोस्तों जो है आपकी दीवार अगर जो है प्रॉपर साउल में नहीं है तो उस दीवार की जो लाइफ होगी दोस्तों वो बहुत कम होगी। उस दीवार के जो है गिरने के भी चांस होते हैं, ठीक है। क्योंकि दोस्तों एक जो एक चीज़ जो अगर प्रॉपर तरीके से सीधी है उसके बेस के ऊपर प्रॉपर तरीके से टिकी हुई और एक दीवार जो है झुकी हुई है तो सपोज that की जो है लाइफ किस दीवार की ज़्यादा होगी। तो दोस्तों जो है पांच पॉइंट जो मैंने आपको इस वीडियो में बताए हैं, अगर आपने ये भी फॉलो कर लिए तो यकीनन जो है बहुत है।
ठीक है, बस ये पाँच पॉइंट आप लिख लेना दोस्तों कि जब भी आप मकान बनाएं, चिनाई वर्क कराएं, तो आपने ये पाँच पॉइंट साइट पे जाके जो है चेक करने ही करने। और अगर आपको दोस्तों ये वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ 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 वीडियो को अधिक से लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब, बेल आइकन को प्रेस जरूर कीजिए ताकि जब भी मैं नई वीडियो अपलोड करूँ आपको उसका नोटिफिकेशन मिल सके। थैंक्स फॉर वॉचिंग, धन्यवाद।